Hello friends and welcome to learneasy. दोस्तों, ये हमारी भारत के महान व्यक्तित्व की श्रृंखला का तीसरा पार्ट है और इस श्रृंखला का ये महात्मा गांधी जी के जो श्रृंखला चल रही है उसका ये अंतिम भाग है। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए, हमारे सारे अपडेटेड वीडियोस पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ हमारे सारे वीडियोस को शेयर करें अधिक से अधिक, जिससे जितने अधिक लोगों को शेयर होगा उतने ही ज़्यादा लोग इसका लाभ उठा सकेंगे। और फेसबुक पर हमसे जुड़ने के लिए फेसबुक पेज learneasy और फेसबुक ग्रुप learneasy, इन दोनों के माध्यम से आप जुड़कर स्टडी मटेरियल्स वीडियोस के साथ साथ पीडीएफ में, इमेजेस में और ग्रुप डिस्कशन के रूप में प्राप्त कर सकते हैं। तो इन दोनों के लिंक्स आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ जो हमारा पार्ट वन और टू था महात्मा गांधी जी से संबंधित, उसके लिंक भी आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं महात्मा गांधी भाग तीन। ये हमारा भाग दो के आगे का पार्ट है। भाग दो में जो हमने चर्चा की थी उसके आगे असहयोग आंदोलन तक की हमने चर्चा की थी, गांधी जी की जो भूमिका थी असहयोग आंदोलन में, उसके आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नमक सत्याग्रह से रिलेटेड गांधी जी के जो प्रमुख कार्य थे उनकी। तो गांधी जी ने नमक आंदोलन की शुरुआत 12 मार्च 1930 ईस्वी को साबरमती आश्रम से दांडी तक की यात्रा करके की थी। जो नमक सत्याग्रह की शुरुआत की वो 12 मार्च को की और इन्होंने अपनी यात्रा साबरमती आश्रम से आरंभ की थी। और इसकी विस्तृत चर्चा हम जो दांडी मार्च था या नमक सत्याग्रह था उसकी विस्तृत चर्चा उसमें कौन-कौन शामिल थे जो हमारा आधुनिक भारत के इतिहास का श्रृंखला है उसमें कर चुके हैं। और जो यहाँ पर गांधी जी के द्वारा किया गया ये सबसे बड़ा जन आंदोलन साबित हुआ। जो नमक सत्याग्रह था उसमें गांधी जी की छवि एक देशव्यापी नेता के रूप में बहुत ही ज़्यादा उभर कर आई और ये सबसे बड़ा जन आंदोलन साबित हुआ जिसमें देश के प्रत्येक प्रांत में लोगों ने इसको सपोर्ट किया और लोगों ने बढ़ चढ़कर इस आंदोलन में हिस्सा लिया। ये गांधी जी की एक बहुत ही बड़ी उपलब्धि थी। आगे बात करते हैं गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी की भूमिका क्या रही। तो गोलमेज सम्मेलन नमक आंदोलन के बाद जो तात्कालिक वायसराय थे लॉर्ड इरविन से एक गांधी जी की वार्ता हुई और समझौता के बाद जो प्रथम गोलमेज सम्मेलन था उसमें गांधी जी ने भाग नहीं लिया और कांग्रेस का कोई भी प्रतिनिधि शामिल नहीं हुआ था। लेकिन जब नमक आंदोलन के बाद जो लॉर्ड इरविन से समझौते हुए उसके तहत गांधी जी ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने का निर्णय लिया।
तो केवल दूसरा गोलमेज सम्मेलन था जिसमें कांग्रेस की तरफ से किसी ने भाग लिया था और गांधी जी एकमात्र कांग्रेसी नेता थे जिन्होंने दूसरे गोलमेज सम्मेलन में, या फिर ये बोल सकते हैं किसी भी गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। तो कांग्रेस की तरफ से केवल गांधी जी ही द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में शामिल हुए। बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है एग्जाम्स की दृष्टि से भी। इसी सम्मेलन में गांधी जी की वेशभूषा के कारण गांधी जी को चर्चिल ने भारत का फकीर कहा था। भारतीय फकीर जो चर्चिल ने नाम दिया था गांधी जी को, वो गांधी जी जब दूसरे गोलमेज सम्मेलन में शामिल हुए तो अपनी जो ग्रामीण वेशभूषा जो धारण करते थे, अपनी लाठी और धोती पहनकर जब वो वहां शामिल हुए, तो इस वेशभूषा को देखकर ही चर्चिल ने इनको भारतीय फकीर की उपाधि प्रदान की, भारतीय फकीर कहा। इसके बाद बात करते हैं अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना। गांधी जी के द्वारा जो अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना हुई उसकी, तो लंदन से वापसी के साथ ही महात्मा गांधी जी का जो प्रभाव था देश में, उसको अंग्रेजों ने कम करना चाहा और जिसके कारण उन्होंने गांधी जी को जेल में डाल दिया। और जेल में डालने के बाद जनता के प्रति एक विशेष आंदोलन छेड़ा सरकार ने, जिसमें गांधी जी के प्रभाव को कम से कम करने का कोशिश की गई, प्रयास किया गया। कैद में रहते हुए गांधी जी ने दलितों के लिए पृथक चुनाव के विरोध में अनशन शुरू किया। जब गांधी जी को जेल में डाल दिया गया सरकार के द्वारा, तो उन्होंने जेल में रहते हुए जो पृथक चुनाव का नियम लागू किया था, तो उसका विरोध करने के लिए अनशन शुरू किया गया गांधी जी के द्वारा जेल में ही। इसका देश पर व्यापक प्रभाव पड़ा। जो गांधी जी का अनशन था उसका देश पर व्यापक प्रभाव पड़ा और देश के जो दलित नेता थे प्रमुख, उन्होंने एक आनन फानन में एक वैकल्पिक मतदाता सूची तैयार की और ब्रिटिश सरकार ने भी इसको मंजूरी दे दी। दलितों के साथ भेदभाव को समाप्त करने के लिए गांधी जी ने हरिजन शब्द का प्रयोग किया और अखिल भारतीय संघ की स्थापना की। दोस्तों, यहाँ पर जो गांधी जी ने दलितों के भेदभाव को समाप्त करने के लिए हरिजन शब्द प्रयोग किया, तो हरिजन का जो मतलब होता है, अगर हम इसका संधि विच्छेद करते हैं तो उसका शाब्दिक अर्थ निकलता है ईश्वर का, ईश्वर की संतान या ईश्वर का पुत्र। तो गांधी जी ने इस भेदभाव को समाप्त करने के लिए अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना की और हरिजन का जो मूल तत्व है हरिजन शब्द का, वो ईश्वर की संतान है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं गांधी जी का कांग्रेस से इस्तीफा। तो 1934 ईस्वी में गांधी जी ने देश के समग्र विकास के लिए जो कांग्रेस के पद से, कांग्रेस में जो उनका पद था उससे इस्तीफा दे दिया और पार्टी से भी पूर्ण रूप से छुटकारा ले लिया, पार्टी को भी छोड़ दिया उन्होंने यहाँ पर। और उसका जो मुख्य कारण था वो जो देश के ग्रामीण तबके के लोग थे, जो जिनका विकास बिल्कुल भी नहीं हो पा रहा था, उनके समग्र विकास पर ध्यान देने के लिए गांधी जी ने कांग्रेस को छोड़ा और अपना जो पद था उसको भी छोड़ करके देश के निचले मध्यम वर्ग की के विकास के लिए योजनाओं की तैयारी आरंभ की। देश की ग्रामीण जनता के विकास के लिए उन्होंने जो मुख्य कार्य किए तो कुटीर उद्योग स्थापित करवाए, शिक्षा पर विशेष ध्यान दिया और जो भारत में सबसे ज़्यादा व्यापक स्तर पर फैला हुआ था भेदभाव, उसको कम करने के लिए अपने प्रयासों में बहुत ही अधिक बल प्रदान किया। आगे बढ़ते और बात करते हैं भारत छोड़ो आंदोलन में गांधी जी की भूमिका की। तो जो भारत छोड़ो आंदोलन था उसकी चर्चा तो हमने अपने विस्तृत वीडियोस में पिछले की है, और उसको अगर आपने नहीं देखा है तो वहाँ से ज़रूर देखें, क्योंकि वो बहुत ही बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है एग्जाम्स की दृष्टि से। तो गांधी जी का जो इसमें प्रभाव रहा या जो भूमिका रही भारत छोड़ो आंदोलन में, वो इस प्रकार थी कि जो भारत में जनचेतना का मुख्य कार्य था वो गांधी जी के द्वारा ही किया गया। क्योंकि गांधी जी एक आदर्श नेता के रूप में या फिर आदर्श व्यक्तित्व के रूप में उभर चुके थे पूरे राष्ट्र में, पूरे भारतवर्ष में, तो उनकी बातों का प्रभाव देश की जनता पर बहुत अधिक पड़ रहा था। जैसा कि हमने अपने पिछले वीडियोस में डिटेल में बताया था कि गांधी जी ने किस देश की जनता के किस किस वर्ग से क्या क्या अपील की भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान, उसका एक व्यापक प्रभाव पड़ा। और देश की जनता के लिए जो आह्वान किया गांधी जी ने, उसके साथ ही देश की जनता पूर्ण रूप से इस आंदोलन में समर्पित हुई, भाग लिया। सरकारी कर्मचारियों से गांधी जी ने जो निर्देश दिए थे उसको अच्छे से उन्होंने पालन किया। जैसा कि मैंने पिछले वीडियोस में बताया था आपको कि गांधी जी ने सरकारी कर्मचारियों को अपनी जॉब, अपना कार्य ना छोड़ने के लिए कहा था और साथ ही साथ ये कहा था कि वो पूर्ण रूप से कांग्रेस की मदद करें। तो ऐसा ही किया गया, जिसका प्रभाव सिर्फ गांधी जी के वक्तव्यों का ही था। आगे अगर बात करते हैं छात्र वर्ग की, तो छात्र वर्ग को प्रेरित करने का मुख्य कार्य भी गांधी जी ने ही किया। गांधी जी की प्रेरणा के कारण ही जो छात्र वर्ग था वो बढ़ चढ़कर भारत छोड़ो आंदोलन में हिस्से में पहुंचा, शामिल हुआ। देश की स्त्रियों को भी गांधी जी ने इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रेरित किया। जो देश की स्त्रियां थी, महिलाएं थी, उनको अगर इस आंदोलन में शामिल करने का मुख्य श्रेय जाता है तो गांधी जी को ही जाता है। उनकी प्रेरणा के कारण ही देश की महिलाओं ने भी भारत छोड़ो आंदोलन में अंग्रेजों के खिलाफ बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया।
इस आंदोलन में भी गांधी जी को जेल जाना पड़ा था, जैसा कि हमने पीछे विस्तृत रूप से बताया ही था। बाद में जनता के दबाव के कारण गांधी जी को 6 मई 1944 ईस्वी को रिहा किया गया और गांधी जी के प्रभाव के कारण ही भारत में आज़ादी प्राप्त हुई, जो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को हुई। अब आगे बात करते हैं गांधी जी की मृत्यु की, गांधी जी के निधन की। तो 30 जनवरी 1948 ईस्वी को एक प्रार्थना सभा में शामिल होने के लिए जब गांधी जी जा रहे थे तो दिल्ली में nathuram godse, जो कि एक कट्टर हिंदूपंथी नेता था, उसके द्वारा गोली मारकर गांधी जी की हत्या कर दी गई। और तात्कालिक प्रधानमंत्री जो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने देश की जनता को यह शोक समाचार सुनाया और उनके जो शब्द थे, अगर उन पे नज़र डालते हैं तो उन्होंने ये कहा देश की जनता से कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया है। जो देश की जनता को उन्होंने संदेश दिया उसमें उन्होंने कहा कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया है, अब चारों तरफ अंधकार छा गया है। मैं आपको कैसे बताऊं, हमारे प्यारे नेता राष्ट्रपिता बापू अब हमारे बीच नहीं रहे। उन्होंने इन शब्दों के साथ, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने अपने इन शब्दों के साथ देश की जनता को ये अवगत कराया कि जो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी हैं उनका स्वर्गवास हो गया है, उनका निधन हो गया है। सो फ्रेंड्स, हमारे इन तीन वीडियोस में हमने चर्चा की महात्मा गांधी के संपूर्ण जीवन काल की, जो कि परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। और अगले आने वाले वीडियो में हम चर्चा करेंगे एक अन्य महत्वपूर्ण व्यक्तित्व की। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखने के लिए थैंक्स, और अधिक से अधिक मात्रा में इस वीडियो को शेयर करें जिससे अधिक लोगों को लाभ प्राप्त हो सके। अपने फ्रेंड्स को टैग करें और इस वीडियो को लाइक करना और कमेंट करना अपने सुझाव का जरूर याद रखें, उसको बिल्कुल भी मत भूलें। और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और प्लेलिस्ट को भी सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, thank you.